प्यारे बच्चों, सीबीएसई और आईएससी एग्ज़ाम तो कैंसिल हो चुके हैं, मगर अभी नीट व जेईई का डिसीजन क्यों नहीं आ रहा है? क्या ये एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होंगे और पोस्टपोन्ड होंगे तो कब तक होंगे, इस विषय पर हम इस Video में चर्चा करेंगे। तो आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel chopra education और मैं हूं Harsahay Chopra. नीट व जेईई मेन का एग्ज़ाम सीबीएसई, आईएससी और स्टेट बोर्ड एग्ज़ाम डेट पर डिपेंड करता है। तो सीबीएसई के एग्ज़ाम तो कैंसिल हो चुके हैं, मगर स्टेट बोर्ड के एग्ज़ाम का डिसीजन आना बाकी है, यानी कि अलग-अलग स्टेट में ये एग्ज़ाम डेट अलग-अलग होगी। कोई स्टेट सीबीएसई की तरह एग्ज़ाम कैंसिल करेगा तो कोई स्टेट अपना एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएगा, इसलिए अभी नीट व जेईई मेन एग्ज़ाम डिसीजन में डिले हो रहा है। अभी हम बात करेंगे कि क्या ये पोस्टपोन्ड हो सकते हैं, अगर पोस्टपोन्ड होंगे तो कितने दिन के लिए पोस्टपोन्ड हो सकते हैं। तो बच्चों, स्टेट बोर्ड के एग्ज़ाम अगर जुलाई तक कंप्लीट हो जाते हैं तो नीट का एग्ज़ाम सितंबर में कंडक्ट हो सकता है, लेकिन अभी नीट की एग्ज़ाम ज़्यादा लेट नहीं होगी और ये एग्ज़ाम होगी ज़रूर। ये अगस्त लास्ट या फिर सितंबर फर्स्ट में हो सकती है। Video के अंत में कहना चाहूँगा कि इस देश में कुछ भी हो सकता है। आप फिलहाल एक अगस्त के अकॉर्डिंग ही स्टडी करें और आप पूरी तरह से तैयार रहें कि अगर एग्ज़ाम एक अगस्त को हो जाता है तो आपको कोई नुकसान ना हो। बाकी इसके बारे में जो भी अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, Video को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए Video में, तब तक जय हिंद।